सोलन में जगा जगा पत्थर और रेट की खाने चल रही है। यह खाने नियमनुसार चले और किसी भी तरह परेवरन से छेरचार ना हुए। इसके लिए माइनिंग अधिकारी कड़ी मेहनत कर रही है। खानों में जाकर आवश्रिक दिशा नर्देश दिये जा रही है। आपको बता दे कि जो अवैद खनन कर रहा है उस पर तो विभाग शिकंजा कसी रहा है। अगर कोई वैद खान भी चला रहा है तो वे नियमनुसार चले। इस पर भी विभाग कड़ी नजर रखे हुए है। विभाग का एक ही उदेश है कि किसी भी सूरत में परियावरन क बचाना और आकस्मिक दुरघटनाओं पर अंकुष लगाना। इसके लिए विभाग में विशेश अभ्यान चलाया है और सक्त कारेवाही भी अमल में लाई जा रही है। अधिक ज्रानकारी देते वे माइनिंग ओफिसर दिनेश कॉंडल ने बताये कि जिला सोलन में करीब कर नियमों की पालना करने के आदिश दिये गए हैं। उन्होंने कहा कि अगर आदिश अनुसार खान संचाल को ने कारें नहीं किया तो उनकी खानों को बंद करवा दिया जाएगा। और आपके रिए लरी और आपका बेला में में जो माईस हैं उनको विजिट किया है और परनली मैंने सभी माईसको गाईदन सभी घर ओडिया हैं। अनुसी काईब कर अब् покуп एक जिका रही मिरेक्सी तो पर गलतिया है तो कई से वेच में बेच से तो पालना उनकी लिए अन आगे के कारवाई उनको बंदी करने पड़ती है माइस हमारे यहां से ओरर हो जाते है और माइस को बंद करती है जब तक वो ऐस पर गाइड लाइस नहीं चलते है लाइट टीवी के लिए सूलन ब्योरो के वेपड़ आपके विधायक ने पिछले चार साल में क्या कुछ किया? क्या मुकम्मल हुआ और किसे क्या दरकिना? जनता से कितना रहा सरोकार और क्या रही विकास के रफ्तार? लाइट टीवी दिखा रहा है हर एक विधायक का रिपो लाइट टीवी दिखा रहा है हर एक विधायक का रिपोर्ट का खास वीडियो सीरीज में देखिए आपके विधान सबा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार साथ ही इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हवते केवल लाइट टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़े अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004